और अगली खबर यूपी के श्रावस्ती जनपद से है, जहां पर नेशनल हाईवे 730 के पेटहरिया पुल पर पलट गया अनियंत्रित होकर ई रिक्शा। ई रिक्शा में सवार मां बेटे हुए घायल, पहुंचाया गया इकौना अस्पताल, डॉक्टरों ने दोनों को किया मेडिकल कॉलेज बहराइच रेफर। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के पेटहरिया पुल से है, जहां पर ई रिक्शा अनियंत्रित होकर सड़क पर ही पलट गया। बताया जा रहा है नेशनल हाईवे 730 पर ई रिक्शा अनियंत्रित होकर पलटा, जिसके चलते ई रिक्शा में सवार 40 वर्षीय सरिता देवी पत्नी मलहू निवासी विजयीपुरवा नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती व उनका 12 वर्षीय पुत्र राजेश पुत्र मलहू गंभीर रूप से चोटिल हुए। दोनों को ई रिक्शा से ही लेकर इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचा गया, जहां पर डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद मां बेटे की हालत गंभीर बताते हुए दोनों को जिला अस्पताल मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर कर दिया गया। श्रावस्ती जनपद के इकौना सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की ये तस्वीरें हैं, जहां पर मां बेटे को पहुंचाया गया और दोनों की हालत बेहद गंभीर बताते हुए डॉक्टरों ने दोनों को जिला अस्पताल मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर किया। श्रावस्ती जनपद के इकौना कटरा मार्ग के पेटहरिया पुल के पास की यह घटना है, जहां पर विजयीपुरवा से सवार होकर ई रिक्शा में मां बेटे कहीं जा रहे थे। जैसे ही ई रिक्शा पेटहरिया पुल पर पहुंचा, अनियंत्रित होकर सड़क पर ही पलट गया। इस हादसे में मां बेटे को गंभीर चोटें आईं और दोनों को ई रिक्शा के माध्यम से ही इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया। 40 वर्षीय सरिता देवी और 12 वर्षीय राजेश दोनों के पैर में गंभीर चोटें आईं। ऐसे में डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार किया, परंतु हालत में सुधार होता न देखकर दोनों को मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर कर दिया। परिजन एम्बुलेंस की सहायता से दोनों को बहराइच लेकर रवाना हुए। इकौना कटरा मार्ग के नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती और इकौना थाना क्षेत्र के बीच पेटहरिया पुल पड़ता है, जहां पर यह सड़क हादसा सामने आया, जिसमें ई रिक्शा अनियंत्रित होकर बीच सड़क पर ही पलट गया। मां बेटे को गंभीर चोटें आईं और दोनों को इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया, जहां पर प्राथमिक उपचार के बाद दोनों को बहराइच के लिए रेफर किया गया। ई रिक्शा पलटने से यह सड़क हादसा सामने आया। इस हादसे में मां बेटे गंभीर रूप से चोटिल हुए।